नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। आज की जो वीडियो है, यह वीडियो बहुत इंपॉर्टेंस रखती है उन विद्यार्थियों के लिए जो दो तारीख को रेलवे अप्रेंटिसशिप का फॉर्म फिल करना चाहते हैं, जो एनसीआर की वैकेंसी आप लोगों के लिए आई है। आप लोगों ने बार बार कमेंट बॉक्स में मेंशन किया कि सर जी एक बार हमें क्लैरिटी दे दो, हमारी पचास परसेंट है, हमारी साठ परसेंट है, हमारी पैंसठ है, सत्तर है, हम इसका फॉर्म भरें या ना भरें। सर हमारी अस्सी है, सर हमारी नब्बे है, एक बार हमें कट ऑफ बता दोगे तो हम रेलवे से कभी उम्मीद नहीं करेंगे, रेलवे का फॉर्म फिल करने की कभी सोचेंगे नहीं। तो जिन बच्चों ने कमेंट किया उनके कमेंट को सुनकर आप लोगों के लिए मैं इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूँ। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो देखने के बाद आप लोगों की तरफ से इस तरीके का कमेंट नहीं आएगा कि मेरी इतनी परसेंटेज है, मैं इसका फॉर्म भरूँ या ना भरूँ। दो तारीख से आप जानते हैं इसका फॉर्म भरना शुरू हो रहा है। जिन बच्चों को अभी तक नहीं पता कि कौन फॉर्म भर सकता है कौन नहीं भर सकता, डिस्क्रिप्शन में पहले नंबर पे आपको वीडियो मिल जाएगी, आप उसे देखें, आपको पूरा क्लैरिफिकेशन मैंने दे रखा है कि कौन फॉर्म भर सकता है कौन नहीं। ठीक है, अब बात करते हैं कि परसेंटेज का क्राइटेरिया आप लोगों का क्या है, जिससे कि आपको पता चले कि आप इस फॉर्म से उम्मीद लगाएँ या ना लगाएँ। तो ये लास्ट ईयर की कट ऑफ है, ये आप देख सकते हैं। आपको पता ही है कि दसवीं और आईटीआई की परसेंटेज कैलकुलेट करके आप लोगों की मेरिट बनती है बहुत सारे रेलवे के जोन में। और ये दसवीं और आईटीआई की परसेंटेज को कैसे यहाँ पर कैलकुलेट किया जाता है, ये भी मैं आप लोगों को क्लैरिटी दे चुका हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक बच्चा है, ये इसका नाम देखें शुभम का, 89% पे इस बच्चे का सिलेक्शन हुआ है। दूसरा बच्चा ओबीसी कैटेगरी से 82 पे इसको इसका हुआ है। उसके बाद एक बच्चा ये है, इसका 88 पे हुआ है। तो अनरिजर्व का आपको दिखा देता हूँ, अनरिजर्व में 85 पे भी हुआ है, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद हम नीचे चलते हैं, अनरिजर्व में 85 से नीचे आई थिंक मेरे को और नहीं दिख रहा है। अनरिजर्व में 83 भी है, 83 भी है। तो आप लोग देखना कि आप लोग एवरेज परसेंटेज कितनी आप लोगों की बन रही है। तो ये एक आप लोगों को आइडिया हो गया। इसी तरीके से ओबीसी और इसी तरीके से एससी एसटी वाले बच्चे देख सकते हैं। अगर मैं नीचे जाऊं, नीचे जाके मैं और भी ट्रेड का देखूं, जैसे कि ये आपकी वेल्डर है, वेल्डर में कट ऑफ आप लोग देख सकते हैं कितनी आप लोगों की बनी है आईटीआई और टेंथ की मिला के। तो ये आप लोग देख सकते हैं, ये वेल्डर की है 77 तक जो है यहाँ पर परसेंटेज आ गई है, यानी कैलकुलेशन एवरेज करके जो निकलता है। मशीनिस्ट की आप लोग देख सकते हैं कि मशीनिस्ट की एवरेज जो कट ऑफ है वो कितनी निकल रही है। तो ये आप लोग देख सकते हैं मशीनिस्ट रेट की जो एवरेज कट ऑफ है वो। उसके बाद हम नीचे चलते हैं, ये एम एम टी एम है, एम एम टी एम की थोड़ी कम जाती है क्योंकि एम एम टी एम की वैकेंसी कम निकलती है। उसके बाद यहाँ पर स्टेनो की है, स्टेनो की कट ऑफ आप लोग देख सकते हैं। तो जिस बच्चे को ऐसा लगता है कि वो साठ परसेंट, पैंसठ परसेंट, सत्तर पे फॉर्म फिल कर सकता है, उस फॉर्म को फिल करने से पहले आप लोग ये कट ऑफ देख लो, क्योंकि अगर आप ये कट ऑफ नहीं देखोगे ना, आपका फॉर्म फिल करने का कोई फ़ायदा नहीं है। इस बार बहुत सारे ट्रेड वाले बच्चों को मौका दिया है, तो मैं आशा करता हूं कि जिन बच्चों के यहाँ पर पैंसठ से कम परसेंटेज है, मैं अपना ओवरव्यू बता रहा हूँ, अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, कि जिन बच्चों के पैंसठ से कम परसेंट है वो बच्चे इस रेलवे अप्रेंटिसशिप से उम्मीद मत लगाओ, क्योंकि सिलेक्शन नहीं होगा। बेकार में आप लोग अपने सौ रुपये वेस्ट करोगे जो आपका एस सी वो अनरिजर्व और ओबीसी का लगेगा। दूसरा, जो बच्चे एससी हैं, जो बच्चे एसटी हैं और जो वुमेन हैं, वो इसका फॉर्म कितनी भी परसेंटेज पे फिल कर दो अगर पचास से ऊपर है तो, क्योंकि आप लोगों का कोई पैसा नहीं लगना, आपको किसी तरीके की परेशानी यहाँ पर नहीं होगी। इस वीडियो को बनाने का मकसद यही था ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को क्लैरिटी मिले और बच्चा उम्मीद ना लगाए रेलवे से कि हमारी इतनी कट ऑफ पे सिलेक्शन हो जाएगा। अगर आप लोग मेरी बात नहीं मानते हैं फिर भी आप लोग फॉर्म फिल करना चाहते हैं इतनी कट ऑफ पे जितना मैंने आपको बार बताया, तो आप भर के देख लो, आपको एक साल बाद या जितने भी समय बाद इसका रिजल्ट आता है आपको अनुमान एग्जैक्टली हो जाएगा। एक चीज़ और बता दूँ, अभी बहुत सारे विभाग हैं जिनमें अप्रेंटिसशिप निकली हुई है, मैं उनके नाम आपको रिपीट कर देता हूँ। एक तो ये रेलवे है ही जो आप लोगों के दो तारीख से फॉर्म निकल रहे हैं ताकि आपको पता चले, ठीक है। ये आप लोगों का एनसीआर का फॉर्म है, ये दो तारीख से चालू हो रहा है, इसकी वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। दूसरा BEL की वैकेंसी है, फॉर्म की वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड कर दी है, डिटेल्ड वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको दे रखी है दूसरे नंबर पे, और फॉर्म की वीडियो गौरव जंक्शन यूट्यूब पे सर्च करना, वहाँ पर आपको मिल जाएगी। तीसरी माझगांव डॉक, माझगांव डॉक में आप लोगों के लिए अप्रेंटिसशिप आ रखी है, ठीक है। चौथी ONGC, ONGC में आप लोगों के लिए अप्रेंटिसशिप आ रखी है। पांचवी, पांचवी आप लोगों के लिए एक और विभाग है, उसमें भी मैं आपको जितने भी अभी रिसेंटली अप्रेंटिसशिप अवेलेबल है ना, सबके मैं आप लोगों को वीडियोस जो जो मैंने बनाए हैं वो सारे के सारे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ताकि आप लोग सब में अप्लाई कर सको। एक NPCIL का फॉर्म भी है, ठीक है, ताकि आप सब में अप्लाई करो और आप लोगों को यहाँ पर जो है ऐसा ना लगे कि हमारे लिए तो कोई वैकेंसी नहीं आती है। तो ये मेरे को बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, क्योंकि बच्चे बोल रहे थे कि सर जी हमारे पचपन है, हमारे बासठ है, हमारे बावन है, क्या हम भरें या ना भरें। आपको यकीन नहीं होगा, अगर आप फिटर और इलेक्ट्रिशियन से हैं ना, तो आपका पैंसठ क्या सत्तर में भी सिलेक्शन होना वहाँ पे पॉसिबल नहीं है, क्योंकि कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाएगी। क्योंकि अब बच्चों को पता चल गया है कि जो रेलवे में बेनिफिट मिलने वाले हैं फ्यूचर में वो कितने ज़्यादा हैं और कितने नहीं हैं। मैं आप लोगों को पहले भी क्लैरिटी दे चुका हूँ और फिर से आप लोगों को क्लैरिटी दे रहा हूँ कि अगर आपकी परसेंटेज उतनी है जितनी मैंने आपके बताई है ओवरऑल, मतलब दोनों की मिला के, तो आप इसका फॉर्म जो है मत फिल करना। अगर पैंसठ से ऊपर है तो ही फॉर्म फिल करें, अगर पैंसठ से नीचे है तो फॉर्म फिल करने की आप लोगों को ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ध्यान रखना इस चीज़ का। और अभी भी आपके माइंड में कोई सवाल है कमेंट बॉक्स में मेंशन करो। और अभी आईटीआई की नौकरी आईटीआई मद्रास में आप लोगों को निकली हुई है, आपको पता है, और टेक्नीशियन की जो पोस्ट है जूनियर टेक्नीशियन की। और बाकी देखते हैं, मैं धीरे धीरे और भी अपॉर्चुनिटीज़ आप लोगों के लिए लेकर आ रहा हूँ। एक वैकेंसी और आ रखी है आईटीआई वाले बच्चों के लिए, लेकिन दिल्ली में दो वैकेंसी है, मन नहीं है उसके लिए वीडियो बनाने का, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को देखता हूँ कि अगर आ, मेरे पॉसिबल रहा तो मैं उस पर क्लैरिटी आपको दे दूंगा, लेकिन गौरव जंक्शन पर, इस पर नहीं, क्योंकि इस पर दूंगा तो बच्चे बोलते हैं कि सर जी आप तो हमारे एरिया के लाते ही नहीं वैकेंसी, ठीक है। तो गौरव जंक्शन पे आपको दे दूंगा। धन्यवाद, कीप इन टच, जुड़े रहिए। और I hope कि अब आप ये जो नोटिस निकला है ये इसे अच्छे तरीके से पढ़ चुके होंगे। और ये जो आपका है ये कट ऑफ वाला, मैं इसको डिस्क्रिप्शन में दूंगा लास्ट में, बिल्कुल इसे ज़रूर देख लेना। ये जो उम्मीद आप लगा के बैठे हैं कि आपका रेलवे में सिलेक्शन होगा नहीं होगा, वो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। बाकी देख रहे हो एक बच्चा है एसटी, ये सड़सठ पे भी सिलेक्शन हुआ है। तो एससी जो एसटी हैं, जो एससी हैं, उनको तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि उनका कम में भी होने की संभावना रहती है, लेकिन बेचारे जो जनरल और ओबीसी हैं उनको थोड़ा सा यहाँ पे कष्ट होता है, ठीक है। बाकी आप लोग ये नोटिस देखो, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, थोड़ा सा आइडिया आप लोगों को हो जाएगा कि हम भरें या ना भरें। धन्यवाद, keep in touch. I hope कि ये आपको क्लैरिफिकेशन अच्छा लगा होगा। और आईटीआई के लिए जो नौकरी आती है आप चिंता मत करो, सारी इन्फॉर्मेशन आपको टाइमली प्रोवाइड कर दूंगा। Thank you.